दोस्तों नमस्कार आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको गायों को पास दिन में हीट में लाने वाला विशेश पॉर्मूला देने वाला हूँ जो की आने वाला हागे का मोसम है उसमें आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा क्योंकि अब बारिस का मोसम आदा जा चुका है हरा चारा चारो तरफ है तो भाई जो भी गाये में से हीट में नहीं आई है उनको जल्द जल्द हीट में लाया जाए ताकि जल्द से जल्द उन्हें कंसीव किया जा सके ये बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि अभी अनुक बूल मोसम आ गया है। बारिस का आदे से ज्यादा जा चुकी है। थो अब देखे, heat में लाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। गयों के लिए विसेस फॉर्मला है, बैसों के लिए क्यों नहीं है ये भी मैं आपको बता देता हूं क्योंकि गायों के लिए विसेश इसलिए है कि ये जो मैं बता रहा हूँ वो एक लिक्वीड है और लिक्वीड को पिलाना बड़ा आसान रहता है गायों में बैसों में पिलाना बड़ा भारी रहता है क्योंकि बैसों में ड्रेंचिंग की समझा ज़्यादा होती है तो अगर आप बैसों को खिला सकें तो कोई दिक्कत नहीं आप बैसों में भी इसका इस्तिमाल कर सकते हैं वागि गायों के लिए यह फॉर्मॉला विसेश रहेगा और वो फॉर्मॉला क्या है आप यहां पर पैनल पर देख पा रहे हैं टेबूल पर पड़े हैं चुहारे चुहारों स कौन परिचित नहीं है सभी परिचित है आप सभी जानते हैं चुहारा आपको इजिली नजदीक में जो किनाना इस्टोर की दुकान है वहाँ पर मिल जाएगा चुहारे के कम से कम हम आठ से दस पीस लेते हैं कितने लेते हैं आठ से दस पीस चुहारे के हम लेते हैं और इन चुआरे के कम से कम 15-20 पीस कर दिये जाते हैं इस तरीके से हलका कूटा जाता है कूटने के बाद जो काम करना है सबसे प्रमुक काम वही है कूटने के बाद आपको एक लिटर दूद लेना है और उस एक लिटर दूद में देखिए दूद भी अगर गाय के लिए बैस का लें और बैस के लिए गाय का लें तो बहुत ही अच्छा रहेगा उस एक लिटर दूद में दो लिटर आपको पानी डालना है और गरम करने के लिए रख देना है साथ में दो चीजे मिलानी पड़ेगी एक तो है ये चुहारे ये उसमें मिला दीजिए इसके अलावा 50 ग्राम हल्दी आप उसमें मिलाइए और कम से कम 15 ग्राम काली मिर्च आप उसमें मिलाइए हल्दी मिलाएंगे काली मिर्च मिलाएंगे काली मिल्स को पीछ लीजिए, हल्दी को भी पीछ लीजिए दोनों को जो गरम हो रहा है उसी में डाल दीजिए जो गरम हो रहा है दूद, उसी में हम डाल देंगे चुहारों को और इन तीनों चीजों को हम करेंगे गरम बड़िया तरीके से गरम करेंगे और गरम करने के बाद इतना गरम करेंगे कि जो दो गुना हमने पानी डाला था ना वो पानी छिज करके वापिस वन थर्ड हो जाए यानि यह जो mix-up है फिर से एक लिटर हो जाएगा हमने दो लिटर पानी एक्स्टा डाला लेकिन वो पानी गरम होते होते चित जाना चाहिए और फिर उसे नीचे उतार दीजिए नीचे उतार करके और आप डायरेक्ट भी पिला सकते हैं तो चान करके भी पिला सकते हैं दोनों ही विदी से पिलाया जा सकता है इसके अलावा हम जाते हैं कि यह जो इनके टुकडे हैं वो भी फसु के सरीर में जाए तो और अच्छा वर्क करेंगे तो उसके लिए एक छोटा सा प्रबंध आप ये भी कर सकते हैं कि जिस समय इनकी आप कुटाई पिसाई करते हैं तो थोड़ा सा और ज़्यादा पीस लीजिए अलाव इनक दिन इसी प्रक्रिया को करना है लेकिन इस प्रक्रिया जो ये प्रक्रिया है इसका 100% रिजल्ट कैसे मिलेगा ये बहुत ज़्यादा जरूरी है सोचना तो 100% रिजल्ट लेने के लिए हमें क्या करना है हमें इसके लिए जो इसके मूल भूत जो चीज़ें हैं उनको कवर कर मुल्बू चीजें क्या है पहली चीज है वह डिवार्मिंग यानि जब भी आप यह फोर्मुला देते हैं उससे पहले आप अपने पसों की डिवार्मिंग करवा दीजिए अच्छा रहेगा इसके अलावा साथ से 21 तक हम ट्रेस मिनरल्स या मल्टी विटामिन की जिनको गोलि या दिया करते हैं तो वह आप पहले ही दे दीजिए ताकि यह जो गर्मी की चीज दे रहे हैं इससे तुरंत ही आपकी गाए हीट में आ जाए यानि डिवार्मिंग गरवा करके और मल्टी विटामिन मल्टी मिनरल की गोलियां साथ से 21 दिन तक दे और उसके बाद सुरू कर इस फॉर्मूले को ताकि इसका जो रिजल्ट है वो 100% रे जाए मातर 5 दिन देने से ही आपकी गाए हीट में आ जाएगी और बहुत ही सस्ता तरीका है इसमें कोई ज्यादा खर्चा नहीं लगने वाला है मातर 5, 10, 15, 20 रूपे में ही आप अपनी गाए को हीट में ला सकते ह और बिल्कुल कंसीव करा देंगे तो वो ग्याविन भी ठहर जाएगी कंसीव हो जाएगी जब भी आपको रॉस करवाएगे